नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रसान सिंग और आप देख रहे हैं टेके टूजेग दोस्तों LG ने अपना G6 लांच किया इंडिया में अपना फ्लैक्शिप फोन करीब 52,000 रुपे की प्राइस में हलांकि उसने आफर्स वगरे भी कुछ दिये और इसकी प्राइस अगर आप आफर्स वगरे का लाब उठाएंगे तो 45,000 करीब गरीब आ जाती है लेकिन अभी LG G6 के एक और वर्जन की ख़वर सामने आई है यह है LG G6 Mini और अगर आपको पता ना हो तो मैं बता दूँ कि LG पिछले दो साल से अपने जितने फोन्स जो फ्लेक्सिप फोन्स लांच कर रहा है उसके दो वर्जन लांच करता है जैसे G4 उसने लांच किया तो उसका एक छोटा कामपैक्ट वर्जन लांच किया G4C जबकि G5 का एक छोटा वर्जन लांच किया G5 Mini और अभी G6 Mini की जो ख़वर आ रही है इसकी कुछ images वगरे आई है, photos लीक हुई है तो इसमें यह दिखाया गया है लगबख सेम डिजाइन है, बिल्कुल ही सेम डिजाइन है LG G6 के मेन वर्जन की इतरह है और इसमें 5.4 इंच की आपको डिस्प्ले मिलेगी, जबकि LG G6 जो मेन फ्लेक्सिप वर्जन है उसमें आपको 5.7 या 5.8, 5.7 इंच की साथ डिस्प्ले मिलती है और एस्पेक्ट रेसियो इसका वही रहेगा, जो नॉर्मल 16.9 का होता है वो नहीं रहेगा, 18.9 का जो G6 में है वही इसमें भी रहेगा और अभी इसके हालां कि इंटर्नल्स की कोई ख़बर नहीं आई है कि इसमें RAM कितनी होगी, इंटर्नल मेमोरी क्या होगी, इसका जो स्पेसिफिकेशन्स वगरे इसके क्या होंगे, इसका प्रोस्सर क्या होगा लेकिन अभी ये ख़बर जरूर आ रहे है कि LG इस साल अगले हाफ में सायद ये G6 Mini को लांच कर सकता है और अच्छी खबर ये है कि LG इसको जो अभी तक खबर आ रहे है उसके हिसाब से, इसको इंडिया, चाइना वगरे जो डेवलिपिंग मार्केट्स हैं जो आगे बढ़री मार्केट्स उनमें लांच कर सकता है और ये US, UK वगरे में इसको नहीं लांच करेगा वहाँ के लिए ये सायद नहीं है फोन और इंडिया में ये फोन जल्दी आ जाएगा जब भी ये लांच होगा तो हालांकि LG की जो प्राइसिंग है वो अपने फोन की प्राइसिंग अजीब तरीकेश कर रहा है और खासकर लो इंड में अगर बात करें आप अगर इसको चाहें की 820 वगरे अगर इसमें देता है तो इसकी कीमत 40,000 भी हो सकती है या 42,000, 43,000 और फिर इस पे आफर्स वगरे देगा तो हलांकि इस चीज का कोई मतलब बनता नहीं जब आपको आफर्स वगरे देने ही हैं तो फोन की प्राइस ही कम करके लांच कीजिए इससे एक अच्छी इमेज बनती है जैसे अगर G6 को LG ने 45,000 या 42,000, 43,000 में लांच किया होता बजाए इसके की वो 52,000 लांच करके उस प की कैमरा भी उसका अच्छा ही है हलाकि इसमें LG G6 में वाइड एंगल कैमरा दिया है डूल कैमरा लेकिन अगर आप मेन बेसिक कैमरा फीचर की बात करें बेसिक फोटोग्राफिक ही तो वो S8 में जादा अच्छा है तो अभी देखना है LG आगे क्या करता है इसके साथ G6 Mini ल पसंद आया होगा आप इस वीडियो को लाइक किजिएगा शेयर भी किजिएगा और सबसे ज़रूरी चीज हमारे चैनल को आप सबसक्राइब अगर अब ही नहीं किये हैं तो जुरूर सबस्क्राइब कर लीजिएगा वीडियो के नीचे सबस्क्राइब बिटन दी होती है आप उसे क्लिक कीजिए और ये बिल्कुल फ्री है, आप सब्सक्राइब कर लेंगे चैनल को, इसके अलाब भी मैं स्क्रीन पे कुछ वीडियोज देखे जा रहा हूँ, अगर आपको ये वीडियोज पसंद आए, तो आप ज़रूरी वीडियोज को देखिएगा, तो उम्मीद कर तो हम मिलेंगे ऐसे किसी आने वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।